नमस्कार, स्वागत है आपका Loktantra 2017 के आज के सफर में। मैं हूं दीपक डोभाल। शुरुआत हेडलाइंस के साथ। Uttar Pradesh में पहले दौर के लिए थम गया प्रचार अभियान। आखिरी दिन दिग्गजों ने झोंकी पूरी ताकत, घर घर जाकर वोट मांगने का सिलसिला शुरू। चुनाव आयोग ने तीसरे चौथे दौर की तैयारियों का लिया जायजा। शांतिपूर्ण और निष्पक्ष मतदान का भरोसा। सामाजिक सौहार्द बिगाड़ने वालों पर सख्त कार्रवाई। Uttarakhand की चुनावी रैली में राहुल ने की प्रधानमंत्री के बयान की निंदा। मायावती ने कांग्रेस पर बोला हमला, केंद्र के कामकाज पर उठाए सवाल। अमित शाह ने राज्य सरकार को बताया नाकाम। Manipur में नए जिलों के गठन पर बटा बहुसंख्यक मैतेई समुदाय। जिला मुख्यालय दूर होने से कई गांवों में फैसले का विरोध। और सबसे पहले बात Uttar Pradesh की। तो Uttar Pradesh विधानसभा चुनाव के पहले चरण की वोटिंग के लिए आज प्रचार का शोर थम गया। इस दौर में पश्चिमी Uttar Pradesh के 15 जिलों की 73 सीटों पर 11 फरवरी को चुनाव होना है। सबसे ज्यादा नजर मुजफ्फरनगर और शामली जैसे संवेदनशील क्षेत्रों पर रहेगी। साल 2012 में हुए विधानसभा चुनाव में इस चरण की 73 में से बीजेपी को केवल 11 सीटें ही मिली थी। हालांकि 2014 में हुए लोकसभा चुनाव में पार्टी ने इस इलाके की सभी लोकसभा सीटों पर अपना परचम फहराया। पिछले विधानसभा चुनाव में इन 15 जिलों में एसपी और बीएसपी ने 24-24 सीटें जीतकर कामयाबी हासिल की थी, जबकि अजीत सिंह की राष्ट्रीय लोकदल को 9 सीटें मिली थी और कांग्रेस को 5 सीटों से संतोष करना पड़ा। आखिरी दिन यानी कि आज तमाम दलों ने प्रचार के लिए पूरी ताकत झोंक दी। Uttar Pradesh के सियासी समर को जीतने के लिए सभी दलों ने एड़ी चोटी का जोर लगाया हुआ है। Rahul Gandhi ने अलीगढ़ में रैली कर प्रधानमंत्री पर वादा खिलाफी का आरोप लगाया। अखिलेश ने चुनावी जनसभाओं में अच्छे दिन पर तंज कसा। मथुरा में पलटवार करते हुए राजनाथ सिंह ने समाजवादी पार्टी और कांग्रेस को का जो गठबंधन है उसको बेअसर बताया। कांग्रेस उपाध्यक्ष Rahul Gandhi ने गुरुवार को अलीगढ़ में रैली की। इस दौरान उन्होंने प्रधानमंत्री Narendra Modi की जमकर आलोचना की। स्वच्छता अभियान पर सवाल खड़े करते हुए Rahul Gandhi ने कहा कि प्रधानमंत्री ने पूरे देश को झाड़ू पकड़ा दिया है, लेकिन इससे कोई मकसद पूरा नहीं हुआ। Rahul Gandhi ने प्रधानमंत्री पर देश की जनता से वादा खिलाफी का आरोप लगाया।
जो भी दिल में आए, 15 लाख दे दूंगा, किसान का कर्जा माफ कर दूंगा, हिंदुस्तान को साफ कर दूंगा।
एक के बाद एक, एक के बाद एक, एक के बाद एक झूठे वायदे। आप मुझे बताओ, पिछले 2.5 साल में Narendra Modi जी ने किसान के लिए क्या किया?
उधर Akhilesh Yadav ने मथुरा, हाथरस, फिरोजाबाद और आगरा में कई जगह पर चुनावी जनसभाएं की। अखिलेश ने प्रधानमंत्री के अच्छे दिन पर तंज कसा। उन्होंने कहा कि समाजवादी पार्टी की कथनी और करनी में कोई फर्क नहीं है।
हमें और आपको अच्छे दिन के बहाने लाइन में लगा दिया, कोई नहीं बचा जो लाइन में न लगा हो। पैसा बहुत है आपके पास। आपने तो कहा था कि गरीब को हम 15 लाख रुपए भिजवा देंगे। 15 लाख रुपए तो दूर, अगर 15,000 रुपए ही हम लोगों को भिजवा दिए होते तो बताओ।
बीजेपी की ओर से केंद्रीय गृह मंत्री राजनाथ सिंह ने कमान संभाली। मथुरा में रैली को संबोधित करते हुए राजनाथ सिंह ने समाजवादी पार्टी और कांग्रेस गठबंधन पर चुटकी ली।
कम से कम 5 साल में आपके सारे गांव पक्की सड़कों से जुड़ गए होंगे। पानी ठीक तरीके से सबको मिल रहा होगा।
Uttar Pradesh में गुरुवार को पहले दौर के मतदान के लिए चुनाव प्रचार थम गया। पहले दौर में 15 जिलों की 73 सीटों पर वोटिंग होनी है। Bureau report, Rajya Sabha TV.
और Uttar Pradesh के बाकी इलाकों में भी चुनाव प्रचार शबाब पर है। सभी दल अपने दावों और वादों के साथ वोटरों को लुभाने की कोशिश कर रहे हैं।
Uttar Pradesh में गुरुवार चुनावी रैलियों का दिन रहा। आरजेडी नेता लालू प्रसाद यादव ने बुलंदशहर के सिकंदराबाद में समाजवादी पार्टी उम्मीदवार के लिए चुनावी सभा की। यहां आरजेडी प्रमुख ने कहा कि प्रदेश में विकास के लिए फिरका परस्ती को खत्म करना जरूरी है।
लालू यादव के धमनी में जब तक खून रहेगा हमारा जंग और जहाद जारी रहेगा। हम फिरका परस्त ताकत को और भाईचारा को मिटने नहीं देंगे। हम इनको नस्ताबूद करके हम लोग छोड़ देंगे। हमारा मामूली बात।
एमआईएम प्रमुख असदुद्दीन ओवैसी ने मुरादाबाद में पार्टी उम्मीदवार के लिए वोट मांगे। यहां उन्होंने कहा कि उनकी पार्टी दबे कुचले और कमजोर वर्गों की आवाज उठाने के लिए चुनाव लड़ रही है।
समाजवादी पार्टी और बीजेपी के लोगों, हिंदुस्तान की संविधान की दफा 21 क्या तुम पर यह जिम्मेदारी आयद नहीं करती कि हर हिंदुस्तानी की जान का तहफ़्फ़ुज़ किया जाए?
इसके अलावा केंद्रीय मंत्री उमा भारती ने आगरा, मैनपुरी और फर्रुखाबाद में चुनावी सभाएं की। Bureau report, Rajya Sabha TV.
Uttar Pradesh में जहां तमाम पार्टियां विधानसभा में बहुमत की जुगत में लगी हुई हैं, मथुरा में एक निर्दलीय उम्मीदवार चुनाव हारने के लिए मैदान में है। आइए आपको मिलाते हैं मथुरा के फक्कड़ बाबा से।
राम भजन गाने वाले फक्कड़ बाबा छठी कक्षा तक पढ़े हैं।
गोविंद नगर के गलतेश्वर मंदिर में रहते हैं। 1977 से लगातार चुनाव लड़ रहे हैं और हार रहे हैं। 73 साल के फक्कड़ बाबा एक बार फिर चुनाव मैदान में हैं। फक्कड़ बाबा का दावा है कि उनके गुरु ने 20वें चुनाव में उनकी जीत की भविष्यवाणी की थी।
हम समर्पित प्रत्याशी हैं। यहाँ मथुरा जिले में जो भी लोकसभा के और विधानसभा के प्रत्याशी हैं, ये समर्पित नहीं है। ये तो जनता से झूठा बोल करके, झूठे वादे कर करके और अपने पैसे के और धन बल पे और बाहुबल पे और इस पे ही चुनाव यहाँ से जीतते।
1977 में फक्कड़ बाबा को 5000 वोट मिले थे, जबकि 1991 में अब तक के सबसे ज्यादा 8000। हालांकि बाबा लगातार चुनाव हार रहे हैं, लेकिन उनके समर्थक हौसला नहीं हारे हैं।
मैं तो जहाँ तक है इतने सालों से मैं बाबा को ही वोट करती रही हूँ और आगे भी मैं बाबा को ही वोट करूंगी, क्योंकि मैं किसी और को वोट नहीं करना चाहती। जितने भी लीडर्स जो हमारे यहाँ खड़े हुए हैं वो सिर्फ अपने लिए ही उन्होंने किया है अब तक।
बाबा का दावा है कि उनके पास कोई निजी संपत्ति नहीं है और वो समर्थकों से मिले चंदे पर चुनाव लड़ते हैं।
फक्कड़ बाबा का कहना है कि चुनाव लड़ना अब काफी महंगा हो गया है। उन्होंने 10,000 रुपए उधार लिए हैं जो डिपॉजिट फीस के लिए हैं। उन्हें पता है कि उनकी जमानत जब्त होगी, लेकिन फिर भी उन्हें इंतजार है अपने 20वें चुनाव का, जहां उन्हें उम्मीद है कि वो विजयी होंगे। मथुरा से कैमरामैन शिव कुमार के साथ कृति मिश्रा, Rajya Sabha TV.
Uttar Pradesh में चुनाव आयोग ने तीसरे और चौथे दौर की चुनावी तैयारियों का जायजा लेने का काम पूरा कर लिया। मुख्य चुनाव आयुक्त नसीम जैदी की अगुवाई में लखनऊ पहुंची टीम ने तैयारियों का पूरा जायजा लिया। चुनाव आयोग ने दावा किया कि शांतिपूर्ण निष्पक्ष मतदान के लिए तैयारियां पूरी कर ली गई हैं।
मुख्य चुनाव आयुक्त नसीम जैदी ने कहा है कि किसी भी कीमत पर सामाजिक ताना बाना बिगाड़ने की कोशिश को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। उन्होंने कहा कि इस बाबत सुरक्षा अधिकारियों को आदेश दे दिए गए हैं।
कमीशन ने सभी अधिकारियों को हमारे ये निर्देश दिया है कि हम जीरो टॉलरेंस पॉलिसी पे काम करेंगे। अगर हमें कहीं से भी स्थापित न्यूट्रलिटी की बात सामने आएगी, हम उसके बारे में आवश्यक कार्रवाई जरूर करेंगे।
चुनाव आयोग ने कहा कि सोशल मीडिया पर माहौल बिगाड़ने की कोशिश करने वालों पर कड़ी कार्रवाई की जाएगी। नसीम जैदी ने कहा कि सीमावर्ती इलाकों में चौकसी बढ़ा दी गई है और धन बल और शराब के इस्तेमाल को रोकने की पूरी कोशिश जारी है। पहली बार चुनाव आयोग ने कमर्शियल टैक्स विभाग को चुनाव में सतर्क किया है।
पहली बार इस विभाग को हमने अपनी एक्टिविटी में शामिल किया है। इनकी 150 मोबाइल यूनिट्स काम कर रही हैं और इन्होंने भारी मात्रा में गुड्स पकड़े हैं और भारी मात्रा में कैश का भी इन्होंने एनफोर्समेंट की कार्रवाई करी है।
नसीम जैदी ने कहा कि तीसरे और चौथे दौर में 44 संवेदनशील इलाकों की पहचान की गई है, जहां सुरक्षा व्यवस्था चौकस कर दी गई है। राज्य में भारी पैमाने पर आर्म्स लाइसेंस जब्त किए गए हैं। चुनाव आयोग वेबकास्टिंग के जरिए बूथ पर नजर रखेगा, जहां पहली बार VVPAT का इस्तेमाल होगा, वहां जागरूकता अभियान भी चलाया गया है। इससे पहले चुनाव आयोग ने राजनीतिक पार्टियों की शिकायतों को सुना और चुनाव अधिकारियों के साथ बैठक की। Bureau report, Rajya Sabha TV.
पहले दौर के मतदान से 2 दिन पहले Uttar Pradesh में चुनावी सफर अब आखिरी दौर में पहुंच गया है। आखिरी चरण की 40 सीटों के लिए गुरुवार से नामांकन भरने की प्रक्रिया शुरू हो गई है। 16 फरवरी तक उम्मीदवार पर्चे भर सकते हैं, जबकि 17 फरवरी को नामांकन पत्रों की जांच होगी और 20 फरवरी तक उम्मीदवार नाम वापस ले सकते हैं। सभी 40 सीटों पर 8 मार्च को मतदान होना है। इसके अलावा चौथे दौर की 53 सीटों के लिए गुरुवार को नाम वापसी का काम पूरा हो गया, जबकि पांचवें दौर की 52 सीटों के लिए नामांकन भरने का काम भी खत्म हो गया। छठे दौर के लिए नामांकन का काम जोर शोर से जारी है। आपको बता दें कि Uttar Pradesh में 7 दौर में मतदान होना है। पहले दौर के लिए 11 फरवरी से मतदान शुरू हो रहा है, जो कि 8 मार्च तक चलेगा। इसके बाद 11 मार्च को बाकी 4 राज्यों के साथ Uttar Pradesh के भी नतीजे घोषित किए जाएंगे। और अब बात Uttarakhand की। बीजेपी अध्यक्ष अमित शाह Uttarakhand में सत्ताधारी कांग्रेस पर जमकर बरसे। उन्होंने Harish Rawat सरकार पर भ्रष्टाचार और नाकामी के आरोप लगाए और कहा कि अगर प्रदेश में बीजेपी की सरकार बनती है तो राज्य का कायाकल्प हो जाएगा।
नई टिहरी में चुनावी जनसभा को संबोधित करते हुए अमित शाह ने कहा कि प्राकृतिक आपदा के वक्त Harish Rawat सरकार ने ठोस कदम नहीं उठाए। उन्होंने प्रदेश सरकार पर भ्रष्टाचार के आरोप लगाए।
मित्रों, जिस प्रकार का भ्रष्टाचार इन्होंने किया है, मैं मानता हूं कि ऐसा भ्रष्टाचार इस देवभूमि की जनता ने कभी नहीं देखा।
अमित शाह ने Uttarakhand राज्य बनाने का श्रेय लेते हुए कहा कि अगर बीजेपी सत्ता में आती है तो प्रदेश की तरक्की के लिए वो जी जान लगा देंगे।
भारतीय जनता पार्टी ने तय किया है कि सारी पहाड़ियों को कनेक्टिविटी से लैस कर कर IT park बनाकर यहां के युवाओं को रोजगारी देने का काम।
अमित शाह ने कहा कि प्रधानमंत्री Narendra Modi Uttarakhand के विकास के लिए प्रतिबद्ध हैं। उन्होंने कहा कि बीजेपी सरकार प्रदेश में रोजगार के नए अवसर पैदा करने और बुनियादी सुविधाओं को दुरुस्त करने का काम करेगी। Bureau report, Rajya Sabha TV.
BSP प्रमुख मायावती ने हरिद्वार की रैली में कांग्रेस की कड़ी आलोचना की, लेकिन उनके निशाने पर सबसे ज्यादा रही बीजेपी। उन्होंने केंद्र सरकार के कामकाज पर सवाल उठाते हुए बीजेपी पर जमकर निशाना साधा।
बीएसपी प्रमुख मायावती ने हरिद्वार की रैली में केंद्र सरकार पर तीखे प्रहार किए। उन्होंने कहा कि केंद्र सरकार ललित Modi, विजय माल्या और व्यापम मामले में हाथ पर हाथ धरे बैठी है। उन्होंने कहा कि बीजेपी ने लोकसभा चुनाव के दौरान किए वादों से ध्यान भटकाने के लिए नोटबंदी का फैसला किया।
नोटबंदी के लिए गए अपने इस फैसले से पहले ही 10 महीनों के अंदर अंदर अपनी पार्टी का व अपने वरिष्ठ नेताओं का तथा अपने चहेते बड़े बड़े पूंजीपतियों व धन्ना सेठों का भी काला धन पूरे तौर से ठिकाने लगवा दिया था।
मायावती ने समर्थकों से मतदान तक विरोधी पार्टियों के झांसे में न आने की अपील की। उन्होंने कहा कि सभी राजनीतिक पार्टियां घोषणा पत्र में लोक लुभावन वादे तो करती हैं, लेकिन सत्ता में आने पर उसे ठंडे बस्ते में डाल देती हैं।
केवल 100 दिनों के अंदर ही विदेशों से सभी काला धन अपने देश में वापस लाकर फिर उसमें से पूरे देश के प्रत्येक गरीब परिवार के हर गरीब सदस्य को 15 से 20 लाख रुपए देने का इनका ये भी मुख्य चुनावी वायदा था। राजनीतिक स्वार्थ में अपने लोकसभा चुनावी वायदों पर से जनता का ध्यान बांटने के लिए ही लिया गया।
मायावती ने बीजेपी को आरक्षण विरोधी पार्टी करार दिया। उन्होंने सत्ताधारी कांग्रेस पर भी तीखे तंज कसे, लेकिन भाषण के दौरान बीजेपी ही सबसे ज्यादा निशाने पर रही।
इसके अलावा अपने विरोधियों पर
Bureau report, Rajya Sabha TV.
और उधर कांग्रेस उपाध्यक्ष Rahul Gandhi ने सितारगंज में चुनावी रैली की। ये सीट पूर्व मुख्यमंत्री और कांग्रेस छोड़ बीजेपी में गए विजय बहुगुणा की सीट रही है।
Rahul Gandhi ने गुरुवार को Uttar Pradesh के साथ साथ Uttarakhand में भी दो रैलियां की। अल्मोड़ा और सितारगंज रैली में उनके निशाने पर एक बार फिर प्रधानमंत्री Narendra Modi रहे। उन्होंने संसद में मनमोहन सिंह पर दिए बयान पर प्रधानमंत्री की तीखी आलोचना की। Rahul Gandhi ने कालेधन और नोटबंदी के मुद्दे को भी जमकर भुनाया।
और जब Narendra Modi जी मनमोहन सिंह जी के बारे में इस प्रकार से बोलते हैं तो वो सिर्फ मनमोहन सिंह जी के बारे में नहीं बोल रहे, वो हिंदुस्तान के हर व्यक्ति के बारे में बोल रहे हैं, क्योंकि मनमोहन सिंह जी हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री थे।
Rahul Gandhi ने बीजेपी पर पैसे के बल पर कांग्रेस सरकार को अस्थिर करने का मुद्दा भी उठाया। उन्होंने जनता से कांग्रेस के पक्ष में वोट कर बीजेपी को सबक सिखाने की अपील की।
कि पैसे से वो Uttarakhand का भविष्य नहीं बदल सकते हैं। Uttarakhand अपना नेता चुनेगा, Uttarakhand अपना सीएम चुनेगा, दिल खोलकर चुनेगा और 5 साल Harish Rawat जी को चीफ मिनिस्टर बनाएगा।
ऊधम सिंह नगर की सितारगंज सीट इस बार सबकी निगाहों में है। पूर्व मुख्यमंत्री और कांग्रेस के बागी विजय बहुगुणा ने यहां से रिकॉर्ड मतों से जीत हासिल की थी। इस बार बीजेपी ने उनके बेटे सौरभ बहुगुणा को टिकट दिया है। कांग्रेस ने मालती विश्वास को टिकट दिया है। Bureau report, Rajya Sabha TV.
BJP नेता शहनवाज हुसैन ने Harish Rawat सरकार पर तीखे तंज कसे। देहरादून की प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने कहा कि केंद्र की Modi सरकार Uttarakhand के विकास के लिए प्रतिबद्ध है, लेकिन Harish Rawat ने प्रदेश को आगे बढ़ाने के बदले और ज्यादा पिछड़ा बना दिया। उन्होंने मौजूदा चुनाव में एक बार फिर बीजेपी की जीत के दावे किए।
Harish Rawat जी ने पोस्टरों पर अपना चेहरा जरूर चमका लिया है, लेकिन Uttarakhand की तस्वीर को उन्होंने धूमिल किया है।
वहीं दूसरी तरफ कांग्रेस प्रवक्ता रणदीप सुरजेवाला ने दावा किया कि Uttarakhand की तरक्की में केंद्र सरकार ने रोड़ा अटकाया है। देहरादून की प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने दावा किया कि बीते 5 साल में Harish Rawat सरकार ने लोगों की भलाई के लिए कई कदम उठाए। उन्होंने आरोप लगाया कि प्रधानमंत्री Narendra Modi ने Uttarakhand भूकंप का मजाक उड़ाकर जनभावना की खिल्ली उड़ाई है। रणदीप सुरजेवाला ने कहा कि Modi सरकार ने Uttarakhand के साथ भेदभावपूर्ण नीति को अपनाया।
Modi सरकार का एक ही स्वभाव, Uttarakhand से भेदभाव। Uttarakhand के विकास को लेकर एक सोची समझी बदनीयत, भेदभाव की नीति और पक्षपातपूर्ण रवैया Narendra Modi जी और उनकी सरकार का चाल, चेहरा और चरित्र बन गया है।
Uttarakhand के पहाड़ी इलाकों में नोटबंदी से लोगों की जिंदगी बुरी तरह प्रभावित हुई। आसपास में मजदूरी करने वालों का रोजगार छिना तो छोटी दुकानों के सहारे गुजर बसर करने वालों की बिक्री घट गई। लेकिन इस बार चुनाव में यह मुद्दा बन पाया है या नहीं, इस पर देखिए हमारी ये खास रिपोर्ट।
ये है ललित डंगवाल, बीज की दुकान चलाते हैं। रोजी रोटी का एकमात्र जरिया यही दुकान है। बीते साल ललित को दुकान से अच्छी खासी कमाई हुई थी, लेकिन इस बार नोटबंदी ने जेब में सेंध लगा दी।
करूँ लास्ट ईयर की, लास्ट ईयर तो काफ़ी अच्छा बिजनेस हुआ था, लेकिन इस बार नोटबंदी के चलते कुछ दिक्कतें सामने आ रही हैं। पहले तो काश्तकार दुकानों में आने के लिए तैयार ही नहीं है, एक तो पैसा नहीं है उसके पास, और पैसा भी अगर ला रहा है तो फिर उसके पास इतना पैसा नहीं है कि वो बीज खरीद सके।
सिर्फ ललित ही नहीं बल्कि भटेलिया के बाजार में सबकी जुबान पर यही कहानी है। नैनीताल मुक्तेश्वर के रास्ते का ये भटेलिया बाजार आसपास के लोगों की सारी जरूरतें पूरी करता है, लेकिन नोटबंदी के बाद बाजार की रौनक कम हो गई। नोटबंदी का जिक्र आते ही लोगों के चेहरे पर पीड़ा और गुस्सा दिखने लगता है।
नोटबंदी में छोटा काश्तकार, छोटा आदमी, छोटा कर्मचारी और छोटा जो लेबर क्लास है वो बहुत प्रभावित हुआ है और अभी तक यहाँ केवल 2000 रुपया बैंक से मिल पा रहा है।
बिल्कुल पाबंदी हो गई हमको न, हमको तेल भरने के लिए तो पैसा नहीं मिला, अपना पैसा होके मुद्दा बनेगा ये।
बुढ़े लोग आते हैं, गांव से आते हैं, इधर उधर से आते हैं, उनको घोड़े में आना पड़ता है। घोड़े के आने बाद बैंक में आता है, बैंक सिर्फ 3 दिन पैसे देता है।
सिर्फ भटेलिया ही नहीं, पूरे पहाड़ में हालात अभी भी सामान्य नहीं हो पाए हैं। गैरसैंण में आज भी बैंक के सामने लंबी कतारें हैं, लेकिन कई लोग नोटबंदी के फैसले का खुलकर समर्थन कर रहे हैं।
6,000 तो ATM से मिल जा रही है, जब बैंक में मिले 24,000 तक भी बैंक में मिल जा रही है। परेशानी तो है, किंतु दूरगामी परिणाम है, परेशानी तो झेलनी पड़ती है।
हमें तो कोई गम नहीं है किसी भी चीज़ का, लेकिन जो किसी के किसी लिए तंगी है ना, हमारे लिए कोई तंगी नहीं।
जो नोटबंदी से परेशान हैं और जो नहीं हैं, उनका खेमा भले ही अलग अलग हो, लेकिन पहाड़ के ज्यादातर लोग इसे चुनावी मुद्दा नहीं मान रहे। उनका कहना है कि वोट डालते समय दूसरी चीजें उनके दिमाग में रहेंगी।
नोटबंदी से लोगों की जिंदगी प्रभावित तो हुई है, लेकिन बड़ी आबादी इसे चुनावी मुद्दा मानने से इनकार कर रही है। सिर्फ नोटबंदी ही नहीं, किसी भी मुद्दे की बजाय इस बार राजनीतिक लाइन के आधार पर लोग चुनाव में हिस्सेदारी करते दिख रहे हैं। कैमरा पर्सन ओम प्रकाश के साथ दिलीप खान, Rajya Sabha TV, द्वाराहाट।
और अब बात Manipur की। नए जिलों के गठन को लेकर Manipur का बहुसंख्यक मैतेई समुदाय खुद को दो खेमों में बटा हुआ पा रहा है। मुख्यमंत्री Ibobi Singh मैतेई समुदाय से ही ताल्लुक रखते हैं, लेकिन मैतेई लोगों का मानना है कि नए जिलों के गठन के वक्त मुख्यमंत्री को समुदाय की राय लेनी चाहिए थी।
ये है मैतेई समुदाय बहुल फायेंग गांव। फायेंग नए बने कोंगकोपी जिले में पड़ता है। पहले ये गांव इम्फाल पश्चिम जिले का हिस्सा था, लेकिन यहां के लोग कोंगकोपी जिले में जाने का विरोध कर रहे हैं। दरअसल फायेंग के लोगों ने बड़ी मेहनत से आसपास के जंगल को आबाद किया है। लोगों को डर है कि नए जिले का हिस्सा बनने के बाद उनके प्राकृतिक संसाधन बंट जाएंगे।
1932 में हम लोग का दरबार में हम लोग को दिया है। देने के बाद में हम लोग को कर कर हम लोग अभी रिजर्व कर कर हम लोग अभी भी कंट्रोल कर रहा है।
I do feel that it is not only among the Nagas, it is even among other communities. If it is really meant for administrative convenience, then let's do it properly, taking into account of the interests and rights of the ethnic communities.
Meitei Manipur की आबादी में 50% से ज्यादा की हिस्सेदारी वाला समुदाय है। मुख्यमंत्री Ibobi Singh भी खुद इसी समुदाय से आते हैं, लेकिन मैतेई लोगों का मानना है कि नए जिले बनाने से पहले उनकी राय जरूर लेनी चाहिए थी। कई गांवों के लिए नए जिला मुख्यालय पहले से अब काफी दूर हो गए हैं, लिहाजा लोगों की परेशानी और बढ़ी है।
Now this village is under Kangpokpi district. The villages, to get a signature of the SDC or any DC or somebody, they have to go to the To Imphal first, then from Imphal they will go another 45 kilometers. That will come around 60 kilometers.
इपा इपुदा 1932दा दरबारना अखोई पिरंबा अखोइगी लम एरिया मयाम असी याउख्रबदी।
हालांकि मैतेई लोगों का एक बड़ा तबका खुलकर सरकार के समर्थन में है। उनका मानना है कि सरकार हर मुद्दे पर हर किसी को खुश नहीं कर सकती।
We are totally against any kind of division on based on ethnic lines. So like right now, say, as I've already told you, there must be an agenda which must be acceptable by every stakeholders in the state.
Meitei समुदाय के भीतर बंटी इस दो राय से फायंग समेत कई गांव के लोग पसोपेश में हैं। फिलहाल इस संकट से उबरने के लिए समुदाय के लोग ईश्वर से प्रार्थना कर रहे हैं। हालांकि विधानसभा चुनाव में उनका वोट उनकी पसंद और नापसंद साफ कर देगा।
अब देखना यह है कि इस चुनाव में खुश होने वालों की संख्या ज्यादा होती है या इस निर्णय से दुखी ज्यादा लोग होते हैं। इसी आधार पर निर्णय होगा कि अगले विधानसभा में कौन मुख्यमंत्री बनेगा और किस पार्टी की सरकार बनेगी। राज्यसभा टेलीविजन के लिए कैमरा पर्सन सुधांशु के साथ इम्फाल के पास से अखिलेश सुमन।
और अब बात Punjab की। Punjab के 48 मतदान केंद्रों पर पुनर्मतदान खत्म हो गया। 5 विधानसभा सीटों और अमृतसर लोकसभा सीट के लिए कुछ मतदान केंद्रों पर वीवीपीएटी और ईवीएम में गड़बड़ी के चलते फिर से मतदान का आदेश दिया गया था। सुबह 8 बजे से कड़े सुरक्षा इंतजामों के बीच मतदान की शुरुआत हुई और लोगों ने एक बार फिर बढ़ चढ़कर मतदान में हिस्सा लिया। मजीठा, मुक्तसर, मोगा और संगरूर जैसी अहम सीटों पर यह मतदान कराए गए। बिक्रम सिंह मजीठिया ने भी गुरुवार को मतदान में हिस्सा लिया। आपको बता दें कि 4 फरवरी को Punjab की सभी 117 सीटों पर रिकॉर्ड 78.6% मतदान दर्ज किया गया था। इसी के साथ इस बुलेटिन में इतना ही। नमस्कार।